नमस्कार दोस्तों दोस्तों हमारे घर का जो पेंट है, शुरुआत में दोस्तों पहले पहले पेंट को देखने में चक चकाचक या फिर चमकदार ही लगता है, लेकिन बदलती मौसम और दिनों के साथ दोस्तों एक साल या दो साल के बाद ही अगर सीलन हमारा घर में आ चुका है या फिर नोना सीपेज की वजह से हमारा घर का जो पेंट होता है ना दोस्तों, पेंट भैया बिल्कुल उखड़ पापड़ी बन के निखरना शुरू हो जाता है। और तभी दोस्तों हमें एहसास होता है कि इस वाल को सबसे पहले दोस्तों अगर हमने मतलब ट्रीटमेंट किया होता तो आज ये जो पेंट हमारा ख़राब हो गया है ना, ये भैया बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। या फिर दोस्तों मान लीजिए हमारा पेंट अभी ख़राब हो चुका है, पहले जो भैया हमने गलती किया है वाटर प्रूफिंग ना करके, तो अभी दोस्तों अगर हमने सही तरह से इसका ट्रीटमेंट ना करके दोबारा से अगर रिपेंट कर देंगे ना, तो ये दोस्तों दो चार महीना के अंदर ही फिर से पापड़ी बनना स्टार्ट हो जाएगा, शुरू हो जाएगा। तो आज इस वीडियो में दोस्तों आपको एक ऐसी वाटर प्रूफिंग के बारे में दिखाएंगे जिसे अप्लाई करने के बाद दोस्तों आपका जो घर का पेंट है वो दोस्तों काफ़ी हद तक आपका जो सीलन है वो दोस्तों रुक जाएगा और सीपेज, नोना इन सारी प्रॉब्लम से आप लोग छुटकारा पा सकेंगे दोस्तों। इसका एक ही सॉल्यूशन है, आप लोग एशियन पेंट का डैम प्रूफ को अपनी घर पर अप्लाई करना दोस्तों। Asian Paints Damp proof में ऐसी दोस्तों केमिकल और हार्ड मटेरियल से बना हुआ है, जैसे कि आपके घर में हंड्रेड परसेंट दोस्तों वाटर प्रूफिंग का काम कर जाएगा। अब सवाल है Asian Paints Damp proof का खर्चा कितना है, प्राइस कितना है, कैसे हमें अप्लाई करना है ताकि प्रॉपर तरीका से हमारा जो घर का पेंट है वो कभी भी सीले ना आए, वो कभी भी डेफनेस नोना फिर से वापस ना आए। जो गलती पहले से हमने कर चुका था वो गलती हमें दोबारा ना देखना हो, है ना। इसीलिए दोस्तों सबसे पहले आपको बाजार से एशियन पेंट का डैम प्रूफ को दोस्तों लेके आना है। और डैम प्रूफ में दोस्तों एक चीज़ को आपको ध्यान देना होगा कि डैम प्रूफ दोस्तों सबसे पहले ही आपको करना पड़ेगा। प्राइमर अप्लाई से कर, अप्लाई करने से पहले, वॉल पुट्टी अप्लाई करने से पहले, पेंट अप्लाई करने से पहले, सबसे पहले ही हमें एशियन पेंट का Damp proof जो है उसे दो कोट करना है। करने का तरीका क्या है दोस्तों, मान लीजिए आपका जो घर है, आपका घर में जिस जगह पर नोना सीपेज या फिर सीलन आ चुका है, है ना, तो उस जगह को सबसे पहले तार ब्रश की मदद से जो पेंट है वो ख़राब जो पेंट है, लूज पार्टिकल है, पूरा दोस्तों आपको साफ सफाई अच्छे से कर लेना है। किसी भी जगह पर दोस्तों थोड़ी सी भी लूज पार्टिकल ना रहे, अगर किसी जगह में प्लास्टर उखाड़ के आ रहा है तो उसको अच्छे से दोस्तों रिपेयर कर ले, है ना। उसी जगह में दोस्तों जिस जगह पे आपका प्लास्टर उखाड़ के आ रहा है या फिर जिस जो आपका पापड़ी बन के जो आपका पेंट उखाड़ के आ रहा है ना, उसी जगह को दोस्तों सबसे पहले तार ब्रश की मदद से अच्छे से आपको साफ सफाई कर लेना है। साफ सफाई करने के बाद दोस्तों झाड़ू से अच्छे से पोंछ लेना है। पोंछने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको एक बार तराई कर लेना है दोस्तों, पानी से अच्छे से चकाचक क्लीन कर लेना है। करने के बाद दोस्तों अगर आपका किसी भी जगह पर क्रैक्स आ चुका है, याद रखना दोस्तों, मान लीजिए आपका जो दीवार है, दीवार में किसी जगह पर छोटा या फिर बड़ा क्रैक्स आ चुका है, तो उस क्रैक्स को दोस्तों एशियन पेंट का जो क्रैक्स फिलर है उसको यूज़ करने के बाद दोस्तों बहुत आसानी से वो जो आपका क्रैक्स है वो मिट जाता है दोस्तों। तो एशियन पेंट का जो क्रैक्स फिलर है उसे अच्छी तरह से आपको भर लेना आपका क्रैक्स। भरने के बाद दोस्तों सबसे पहले एशियन पेंट का हमें डैम प्रूफ करना है। मिक्सिंग का तरीका क्या है दोस्तों, तीन भाग लेना है आपको डैम प्रूफ और एक भाग सिर्फ आपको पानी उसमें मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद दोस्तों आपको फास्ट कोट अप्लाई शुरू कर देना है। याद रखना दोस्तों, फास्ट कोट आपको बहुत आ, मतलब अगर आप लोग फास्ट कोट कर रहा है तो वर्टिकल मोड पर करना और सेकेंड कोट आपको हॉरिजॉन्टल मोड पर अप्लाई करना है। दो कोट का बीच में अच्छे एक बॉन्डिंग हो जाए दोस्तों, ऐसे आपको अप्लाई करना है। किसी भी जगह पर थोड़ी सी भी छेद ना रहे, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है दोस्तों। और जैसे ही आपका मतलब फास्ट कोट हो चुका है तो उसे सुखाना है दोस्तों चार से छः घंटा। सुखाने के बाद सेकेंड कोट हमें अप्लाई करना है। तो फर्स्ट कोट हमने वर्टिकल मोड पर किया था, सेकेंड कोट हमने हॉरिजॉन्टल मोड पर अप्लाई करना है। लेकिन सेकेंड कोट में भैया आपको एक चीज़ ध्यान देना होगा कि सेकेंड कोट में हमें एक बूंद भी पानी मिक्स नहीं करना है। जैसे फर्स्ट कोट में हमने पानी मिक्स किया था डैम प्रूफ में, सेकेंड कोट में हमें डैम प्रूफ में पानी नहीं मिक्स करना है दोस्तों। और ख़ास करके जिस जगह पर आपका सीलन ज़्यादा है, जिस जगह पर आपका पेंट पापड़ी बनकर निखरना शुरू हो चुका है, उस जगह को टारगेट करके बहुत अच्छे से केयर करके दोस्तों आपको दो कोट का लेना है एशियन पेंट का डैम प्रूफ। और डैम प्रूफ हो जाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, एशियन पेंट का जो डैम सीट प्राइमर है उस प्राइमर को भैया आपको दो कोट कर लेना है। और करने के बाद दोस्तों आप सीधे उस पर पेंट कर सकता है। और अगर आप लोग चाहते हैं कि हम इस वाल पर मतलब पेंट करेंगे, पेंट करेंगे कैसे दोस्तों, वाल पुट्टी करेंगे, तो क्या करना है, डैम प्रूफ हो जाने के बाद दोस्तों सीधे आपको दो कोट का कर लेना है दोस्तों, क्या वाल पुट्टी कर लेना है। और वाल पुट्टी करने के बाद प्राइमर लगा के फिर पेंट करना है। जैसे दोस्तों जो आपका एशियन पेंट का डैम प्रूफ है सबसे पहले ही आपको मतलब अप्लाई कर लेना होगा, ताकि अंदर में रह जाए और अंदर में दोस्तों एक अच्छा लेयर हो जाएगा। आपका जो वाल है और वाल और डैम प्रूफ के बीच में एक अच्छा बॉन्डिंग हो जाएगा दोस्तों। तो इसी तरह से आप लोग आपका जो घर है उस घर को दोस्तों रिपेयर या फिर वाटर प्रूफिंग कर सकता है दोस्तों। या फिर मान लीजिए आपका नया दीवार है और आप आपका दोस्तों संदेह है कि हमारे वाल पर सीले ना आए, इसलिए बाथरूम में हो या फिर हमारा जो बेडरूम है उस उसमें हमें अच्छे से वाटर प्रूफिंग पहले से ही कर लेना है। अगर पहले से वाटर प्रूफिंग कर लेंगे तो आगे जाके हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस सिचुएशन में अगर आप लोग है तो सबसे पहले दोस्तों पेंट करने से पहले आपको एशियन पेंट का डैम प्रूफ दो कोट कर लेना है। तो इसी तरह से दोस्तों करने से आपका घर में बिल्कुल भी वाटर प्रूफिंग हो जाएगा।